हेलो बेटा, welcome to the class of economics by Anuj Bansal and this is the class 6 for theory of demand. चलिए सर देखते हैं आज क्या है हमारे पास आपके लिए। आइए सर, हमने पिछली क्लास में समझा था लॉ ऑफ डिमांड, जिसके साथ हमारा डिमांड फंक्शन के सारे डिटर्मिनेंट्स पूरे हो गए थे। हमने पिछली क्लास में, पिछली दो क्लासेस में, बल्कि मेरे को कहना चाहिए पिछली तीन क्लासेस में हमने देखा, एक क्लास में जब हमने डिमांड फंक्शन क्लास नंबर 3 में स्टार्ट किया था तो बेटे हमने वहाँ जाना 3 और 4 में कि कमोडिटी के खुद के प्राइस के चेंज हुए बिना भी उसकी डिमांड इंक्रीज डिक्रीज हो रही है। एंड पिछली क्लास फिफ्थ क्लास में हमने जाना कि कमोडिटी के प्राइस चेंज होने से कैसे उसकी डिमांड पे इफेक्ट आता है। When the price will increase the demand will decrease and when the price will decrease the demand will increase. तो आज उसी टॉपिक से लिंक्ड हम लोग इसके डायग्राम्स को समझने वाले हैं। आज की क्लास में हम लोग दो टॉपिक्स पढ़ेंगे बेटा, मूवमेंट अलोंग डिमांड कर्व। पहला टॉपिक होगा हमारा मूवमेंट अलोंग डिमांड कर्व और दूसरा टॉपिक होगा बेटा हमारा shifting of demand curve. ये दो टॉपिक्स आज हम लोग करने वाले हैं, movement along demand curve and shifting of demand curve. देखिए बेटा, मूवमेंट अलोंग डिमांड कर्व जो ये टॉपिक है, कौन सा topic? Movement along demand curve. इसका क्या मतलब है? देखिए, it is also known as change in quantity demanded. ठीक है जी, पहली चीज मैंने क्या कही, it is also known as change in quantity demanded. दूसरी चीज, Here the own price of commodity changes, खुद के प्राइस चेंज होंगे कमोडिटी के, यानी कि मैं कह सकता हूं कि यहां पर application of law of demand है। ठीक है जी, हम यहां कह सकते हैं कि यहां पर application of law of demand है। चलिए, यहां पर जब बात आती है शिफ्टिंग ऑफ demand curve की, तो it is also known as, इसको क्या कहा जाता है? Change in demand. पिछले केस में यहां पर चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड लिखा था हमने, ये खाली चेंज इन डिमांड है। यहां पर price of commodity remains constant, demand changes due to other factors, demand other factors की वजह से चेंज होती है। यहां पर हम कह सकते हैं कि absence of law of demand है, यहां पर लॉ ऑफ डिमांड की एप्लीकेशन नहीं होती। यानी कि बेटे ये तो है पीएक्स से रिलेटेड और ये है अदर डिटर्मिनेंट्स से रिलेटेड। यहां पर छह डिटर्मिनेंट्स का फर्क पड़ेगा और यहां पर एक डिटर्मिनेंट का फर्क पड़ेगा। देखिए, हम ये तो समझ चुके हैं कि जब price of related good change होता है सब्स्टिट्यूट और कॉम्प्लीमेंट्री के केस में तो क्या चेंजेस आते हैं। हम ये भी समझ चुके हैं कि सर जब income of the consumer change होती है तो क्या चेंजेस आते हैं। हम ये भी समझ चुके हैं कि taste and preference, redistribution of income, future prices या फिर पॉपुलेशन जब चेंज होती है तो क्या फर्क पड़ता है। ठीक है, अब हमें इनके डायग्राम सीखने हैं। देखिए बेटा, मूवमेंट along demand curve के टोटल दो डायग्राम्स आपको सीखने हैं, दो केसेस हैं वो। पहला है पहले केस में आप सीखेंगे कि जब, क्या सीखेंगे आप पहले केस में कि सर अगर price of the commodity increase हो जाता है, अगर price of the commodity increase हो जाता है तो क्या फर्क पड़ेगा, और अगर price of the commodity decrease हो जाता है तो क्या फर्क पड़ेगा। यानी कि पहले केस में होगा पी एक्स इंक्रीजेज, ठीक है जी, और दूसरे केस में हम कहेंगे कि पी एक्स डिक्रीजेज। अगर प्राइस बढ़ेगा तो क्या होगा, अगर प्राइस घटेगा तो क्या होगा। इतना नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। नोट हो गया होगा बेटा, चलते हैं आगे। अगर पी एक्स इंक्रीज होता है बेटा, अगर पी एक्स इंक्रीज होता है तो डिमांड डिक्रीज होती है, और अगर पी एक्स डिक्रीज होता है तो डिमांड इंक्रीज होती है। यही हमने पढ़ा था लॉ ऑफ डिमांड में। तो जब अगर पी एक्स बढ़ रहा है, अगर पी एक्स बढ़ रहा है और डिमांड कम हो रही है तो इसे हम कहेंगे कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड, और अगर पी एक्स घट रहा है तो इसे कहेंगे एक्सपेंशन ऑफ डिमांड। ठीक है जी, अगर पी एक्स इंक्रीज हो रहा है तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड होता है, और अगर पी एक्स डिक्रीज हो रहा है तो एक्सपेंशन ऑफ डिमांड होता है। ठीक है, अब बात आते हैं shifting of demand curve में। तो यहां पर या तो dx will increase यानी कि डिमांड will increase, या फिर डिमांड will decrease, दो ही बातें होंगी, या तो डिमांड बढ़ेगी या फिर डिमांड घटेगी। यहां पर इसको जैसे यहां पर कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन कहा था, यहां पर इंक्रीज इन डिमांड और डिक्रीज इन डिमांड के नाम से ही जानेंगे। अगर डिमांड बढ़ रही है तो सीधी सी बात है वो सर इंक्रीज इन डिमांड है, और अगर डिमांड घट रही है तो उसे कहते हैं डिक्रीज इन डिमांड। नोट कर लीजिए इतना, फिर इनके डायग्राम्स की तरफ मूव करेंगे।
चलिए जी आगे चलते हैं। अब एक एक करके इन सबको कॉन्ट्रैक्शन, एक्सपेंशन, इंक्रीज और डिक्रीज, इन सबको एक एक करके समझ लेते हैं। क्या है, बहुत आसान है बेटा, हार्ड नहीं है, बहुत आसान है। चलिए जी, सबसे पहले हम समझेंगे contraction, contraction of demand. Contraction होगा कब? जब प्राइस बढ़ेगा। डायग्राम के माध्यम से समझते हैं। X axis, Y axis, point of origin, P X, Q X. मान लीजिए साहब ये एक आपका DEMAND CURVE है जिसपे पी प्राइस पे क्यू क्वांटिटी आप सेल करते थे, मतलब बाय करते थे, सॉरी, ठीक है जी। अब क्या हुआ बेटा, किसी वजह से आपकी कमोडिटी का प्राइस बढ़कर हो गया पी वन। अब जब बढ़कर बेटा प्राइस हुआ पी वन, तो बेटा due to the application of law of demand the quantity demanded will reduce from Q to Q1 and the point will shift from point A to point B. अब हुआ क्या है, DEMAND CURVE तो सेम है लेकिन point has moved from position A to position B. This is why this is called movement along demand curve. Movement along demand curve मतलब जब DEMAND CURVE आपका रहे सेम, जब DEMAND CURVE रहे आपका बेटे सेम, पॉइंट ऊपर नीचे शिफ्ट हो जाए। So this is known as upward movement along Demand curve, upward movement along demand curve, ये है बेटे हमारी कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डिमांड में। अब बात करते हैं बेटे एक्सपेंशन ऑफ डिमांड की। एक्सपेंशन ऑफ डिमांड यानी कि अब की बार बेटे क्या होगा, प्राइस घटेगा और डिमांड बढ़ेगी। X axis, Y axis, P X, point of origin, Q X. Here is the demand curve, P price, Q quantity, A point. Now there is expansion of demand, मतलब डिमांड बढ़ेगी। एक्सपेंशन ऑफ डिमांड होगी कब? When the price will reduce. Q1, this is point B, this is P1. अगर प्राइस घटेगा तो लॉ ऑफ डिमांड कहता है कि साहब क्वांटिटी डिमांडेड आपकी बढ़ेगी। Now again the point has moved from point A to point B, लेकिन देखिए इसमें ए से बी पे अपवर्ड मूवमेंट हुआ था, यहां पर ए से बी पे डाउनवर्ड मूवमेंट हुआ है। So this is called as downward movement along demand curve. This is all about contraction and expansion of demand. इससे ज़्यादा बेटा इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत आसान टॉपिक है। बस अपने को इतना याद रखना है कि अगर कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो मतलब, या एक्सपेंशन हो रहा है तो मतलब लॉ ऑफ डिमांड का एप्लीकेशन होगा, खुद के प्राइस में चेंजेस आ रहे हैं। अब अगर डिमांड बढ़ रही है, समझ लेना लॉ ऑफ डिमांड कहता है कि डिमांड बढ़ेगी कब, जब प्राइस घटेगा, यानी कि जब प्राइस घटेगा और डिमांड बढ़ेगी तो एक्सपेंशन होगा, और अगर प्राइस बढ़ने की वजह से डिमांड घटती है तो कॉन्ट्रैक्शन होगा। कॉन्ट्रैक्शन में अपवर्ड मूवमेंट होता है और एक्सपेंशन में डाउनवर्ड मूवमेंट होता है। इसको ड्रॉ करेंगे। चलिए, अब अगला <clears throat> अगला टॉपिक है बेटे हमारा इंक्रीज इन डिमांड। यहां पर ध्यान रखना P X will remain constant, P X constant रहेगा बेटा, इस बात का खास ध्यान रखना है। यानी कि डिमांड में चेंज तो आएगा लेकिन किसी अदर फैक्टर की वजह से। समझिएगा कैसे। This is X axis, this is Y axis, यहां पर पी एक्स, यहां पर पॉइंट ऑफ ओरिजिन, यहां पर क्यू एक्स। ये सर एक DEMAND CURVE बना हमारा, ये एक हमारा DEMAND CURVE बना जो कि था कुछ इस प्रकार से कि सर पी प्राइस था और क्यू क्वांटिटी थी और इस DEMAND CURVE का नाम था डी डी और इस पॉइंट का नाम था ए पॉइंट। अब क्या होता है बेटे, मान लो ये है आपके लिए आ, कोई भी एक ये मार्कर पेन है, चलो मार्कर पेन, इसके कॉम्पिटिटर जो हैं साहब उनका मार्कर पेन महंगा हो गया, कॉम्पिटिटर का मार्कर महंगा हो गया, कॉम्पिटिटर ने प्राइस बढ़ा दिया, हमने नहीं बढ़ाया इसका प्राइस। तो अब क्या होगा, कॉम्पिटिटर के कुछ कॉम्पिटिटर के कुछ कस्टमर अपने पास आ जाएंगे। अपना प्राइस कांस्टेंट है तो क्या होगा, अपना प्राइस जब कांस्टेंट है तो ये तो कांस्टेंट मतलब स्ट्रेट लाइन रहेगा, horizontal line parallel to X axis. अभी क्या होगा, एक नया DEMAND CURVE कंस्ट्रक्ट हो जाएगा जिसका नाम डी डैश डी डैश होगा, पॉइंट बी क्रिएट करेगा जो आपको शो कर रहा है कि sir your demand has increased but your price remained constant. यानी कि सर यहां पर हुआ इंक्रीज इन डिमांड। देखो इंक्रीज इन डिमांड में दो कर्व बनते हैं, एक पुराना कर्व एक नया कर्व। इसको कहा जाता है बेटे rightward shifting of demand curve. ये है बेटे आपका rightward shifting of demand curve. Demand curve has shifted right, shifted towards the right, price constant रहा और किसी भी वजह से आपकी डिमांड इंक्रीज हो गई। बात समझ में आती है। दूसरा है बेटे आपका Decrease in demand. Decrease in demand यानी कि again P X will remain constant. ये क्या हो रहा है बेटा? ये हो रहा है shifting of demand curve, है ना। पहले हुआ था movement along the demand curve, अभी हो रहा है shifting of the demand curve. Movement में एक कर्व बना था, शिफ्टिंग में दो कर्व बन रहे हैं। ये लीजिए सर, बहुत सिंपल है। X axis, Y axis, point of origin P X, then this is Q X. Price रहेगा आपका कांस्टेंट। ये एक डी डिमांड कर्व था जिसपे क्यू क्वांटिटी की डिमांड होती थी, ए पॉइंट बना था। अब क्या हुआ बेटे, इसके कॉम्पिटिटर का मार्कर सस्ता हो गया। अब जब इसके कॉम्पिटिटर का मार्कर सस्ता हो गया बेटे, तो अपने कुछ कस्टमर चले गए। अपने ने प्राइस में कोई चेंजेस नहीं किए थे, लेकिन कॉम्पिटिटर ने सस्ता कर दिया, तो कुछ कस्टमर अब कॉम्पिटिटर का मार्कर पेन खरीद रहे हैं। डी वन डी वन नया कर्व बनेगा। ये लीजिए सर, क्यू डैश नई क्वांटिटी, ये एक बी पॉइंट क्रिएट हुआ और इसे हम कहेंगे leftward shifting of demand curve. This is the leftward shifting of demand curve, this is the rightward shifting of demand curve. Increase in demand, decrease in demand, expansion, contraction, ये चार केसेस हमने करे हैं बेटे, प्लीज इसे नोट कीजिए। देखिए बेटा, एक बहुत कॉमन सा सवाल बच्चों के दिमाग में आता है कि सर ठीक है, सारी बात ठीक है, लेकिन सर हमें अभी तक एक बात समझ नहीं आई, ये तो रटने वाली बात हो गई कि sir demand curve slopes downward. Sir ये डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों होता है? लाजमी सा एक सवाल है कि क्यों होता है डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व। तो बेटा डिमांड कर्व के डाउनवर्ड स्लोपिंग होने के पीछे बहुत सारे कारण हैं। जैसे कि हमने पहले पढ़ा था law of diminishing marginal utility. तो बेटे समझिएगा, law of diminishing marginal utility ने हमसे कहा कि सर जब भी आप किसी कमोडिटी को ज़्यादा यूज़ करने लगते हैं तो उसकी वैल्यू कम होने लगती है। मैंने कहा हाँ जी सही कहा। तो बेटे ऐसे ही यहाँ पर भी ये चीज़ लगती है कि भाई मेरे को अगर कोई प्रोडक्ट ख़रीदना है और उसकी कीमत ज़्यादा बढ़ने लगे तो मुझे उसकी वैल्यू थोड़ी कम लगने लगती है। ये एक इंटरनल बात होती है, मतलब सेटिस्फेक्शन वाली बात हो जाती है कि हाँ भाई ठीक है, इतने में काम चल जाएगा, ज़्यादा पैसे क्यों खर्च करने। दूसरा है कि बेटे entry and exit of customer होता है। कस्टमर आते जाते रहते हैं, आते कम हैं चले ज़्यादा जाते हैं। ये भी एक कारण है कि लॉ ऑफ डिमिनि वो सॉरी आपका लॉ ऑफ डिमांड कहता है कि there is inverse relationship between the price and quantity demanded. Substitution effect है, एक गुड समझ नहीं आ रहा है, एक गुड महंगा लग रहा है तो दूसरे की तरफ चल दो। होता है ना ऐसा कि अभी हमने पढ़ा भी था सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। उसके बाद इनकम इफेक्ट भी होता है एक हमारा कि अगर मैं ज़्यादा पैसे कमा रहा हूँ तो ही मैं डिमांड ज़्यादा कर सकता हूँ, अगर पैसे मैं ज़्यादा नहीं कमा रहा तो मैं डिमांड ज़्यादा नहीं कर सकता। और इसी तरीके से बेटा एक होता है डिफरेंट यूजेस। डिफरेंट यूजेस होते हैं बेटे, एक कमोडिटी को आप बतेरी बहुत सारी जगहों पे इस्तेमाल कर सकते हो। अगर वो कमोडिटी के यूजेस ज़्यादा हैं और वो महंगी होने लगे तो हम क्या करते हैं, हम उसके यूजेस को लिमिट कर देते हैं। हम उसके कंजप्शन को कम करने के लिए हम उसके यूजेस को लिमिटेड कर देते हैं। जैसे कि मिल्क, बेटा मिल्क के बहुत सारे यूजेस हैं। हम उसे स्वीट्स बनाने में यूज़ करते हैं, दही जमाने में यूज़ करते हैं, फिर उससे हम घी भी निकाल सकते हैं, पीने के काम आता है। अब अगर साहब दूध बहुत महंगा हो जाए तो जो आपके लिए ज़्यादा बेहतर यूज़ होगा आप उसके लिए उसे कंज्यूम करेंगे, उसके लिए उसे आप लेंगे, बाकी अदर चीज़ों के लिए आप उसका यूज़ रिड्यूस कर देंगे। तो ये कुछ कारण हैं जिनकी वजह से आपका डिमांड कर्व डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। मैं मानता हूं बेटा अब तक आप लोगों ने इसको नोट भी कर लिया होगा। और इसी के साथ थ्योरेटिकली बेटा ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो गया है छः क्लासेस में, और अब हम आपसे अगली क्लास में जब मिलेंगे तो हम इस चैप्टर के न्यूमेरिकल पोर्शन के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक आप थ्योरेटिकली इस चैप्टर को पूरा कीजिए, चैनल को प्रमोट कीजिए, वीडियोस को लाइक एंड शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार अगर अभी तक नहीं किया है तो। ठीक है बेटा, चलो bye bye, take care, have a nice day, bye.